Hello friends, IAS PCS study के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको vision ias magazine में अप्रैल मंथ की मैगजीन पढ़ा रहा हूँ और ये दूसरी क्लास है polity and governance की। और मैं इसमें आज आपको बेहतरीन तीन आर्टिकल पढ़ाने वाला हूँ और एक जो कुछ न्यूज इन शॉर्ट्स वाले जो आर्टिकल होंगे जो कि प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हैं वो मैं आपको कराऊंगा। तो जो ये आर्टिकल्स हैं ना, ये बेहतरीन आर्टिकल्स हैं और ये आपके मेंस के लिए बहुत अच्छे आर्टिकल्स हैं जिसको आप पढ़ सकते हैं और कई बार आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए आपको याद भी करना है, ठीक है। तो आपका पहला आर्टिकल है दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016, right of the person with disabilities act 2016। इस आर्टिकल को आपने देख लिया हेडिंग को। अब आता है कि सिलेबस के किन पॉइंट से इसको आप लिंक कर सकते हैं। जाहिर सी बात है, जब polity का सेक्शन है तो जी एस टू का सिलेबस होगा मेंस में। तो जी एस टू का जो सिलेबस है उसके किस पॉइंट से ये टर्म संबंधित हैं, जो ये आर्टिकल संबंधित हैं, अगर आप इसको लिंक नहीं कर पाते हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़ी चुनौती हो जाएगी प्रीलिम्स को या मेंस को पास करना, क्योंकि सिलेबस को आपको ऑन द टिप एकदम बिल्कुल याद होना चाहिए। और किसी भी आर्टिकल को आप देखो तो उसके सिलेबस के किन सिलेबस, किस जी एस का है, किस सिलेबस के किस पॉइंट से संबंधित है, ये आपको आने चाहिए। और मैं आप में आपको जो है इस कार्य में मदद कर रहा हूँ। तो पिछले वाले आर्टिकल्स को मैंने आपको सिलेबस से लिंक करके बताया था कि ये किन आर्टिकल से संबंधित है। अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि आप सिलेबस के इन पॉइंट्स को देखिए। ये आपका जी एस टू का सिलेबस है, ठीक है। अब जी एस टू के सिलेबस में आप देखो पॉइंट नंबर जो आपका आता है तेरह, थर्टीन, ठीक, तेरह पॉइंट को आप आओ इस पे नीचे जी एस टू में तो लिखा है केंद्र और राज्यों द्वारा जनसंख्या के अति संवेदनशील वर्गों के लिए कल्याणकारी योजनाएं, इन योजनाओं का कार्य निष्पादन, इन अति संवेदनशील वर्गों की रक्षा और बेहतरी के लिए गठित तंत्र, विधि, संस्थान और निकाय। ये आपने सिलेबस के पॉइंट को देखा। बहुत सारे लोग इन सिलेबस को डिकोड नहीं कर पाते हैं या डिकोड करने में जो है वो गलतियां कर देते हैं। तो मैं आज आपको सिखाने वाला हूं कि सिलेबस के इन पॉइंट का मतलब क्या है। जो ये सिलेबस है ना, ये आपका गवर्नेंस वाला सेक्शन से संबंधित है, गवर्नेंस वाला, ठीक है। इसीलिए जो आप vision ias की मैगजीन पढ़ोगे आप तो लिखा है polity and governance, यानी जी एस टू का कंप्रहेंसिव वो जो यूनिट है वो कवर होता है उसमें। तो गवर्नेंस से संबंधित है, जिसमें लिखा गया है केंद्र और राज्य, सेंटर और स्टेट जो है वो जनसंख्या का अति संवेदनशील वर्गों। अब यहाँ बात आती है कि कौन से वर्ग अति संवेदनशील, ठीक है। तो अति संवेदनशील वर्गों को अब यहाँ पे आप एक सेकंड के लिए ठहर जाओ, ठीक, ठहर के जाओ। अब मैं आपको बताता हूँ क्यों ठहर जाओ। देखो, अति संवेदनशील वर्ग यहाँ पे लिखा गया है, तो इन अति संवेदनशील वर्गों में कौन से वर्ग आएंगे? पहला तो पहले आएंगी ह्यूमन, ठीक है, वीमेन यानी कि महिलाएं, महिलाएं आएंगी। फिर ये आएगा आपका बैकवर्ड क्लास, बैकवर्ड क्लास, ठीक। फिर आपका आएगा एससी, शेड्यूल कास्ट, फिर आपका आएगा एसटी, ठीक है, इसमें पीवीटीजीज ग्रुप क्या आएंगे, ठीक है, पीवीटीजीज ग्रुप। इसी के साथ इसमें संवेदनशील वर्गों में बच्चे भी आते हैं, ठीक है, कौन से बच्चे, बच्चे भी संवेदनशील वर्गों में आएंगे। फिर कौन कौन आएगा, फिर आपको आएगा कि जो दिव्यांग बच्चे हैं, डिसेबिलिटीज़ हैं, वही जिसमें आपका आर्टिकल्स पढ़ना है डिसेबिलिटीज़ वाले, ठीक। इसी तरह से जो वृद्ध आबादी है, वृद्ध आबादी वे भी संवेदनशील वर्ग में आती है। कुछ जो प्रवासी लोग हैं, प्रवासी लोग माइग्रेंट्स, जो प्रवासी प्रवासन होता है ना कि आंतरिक प्रवासन, बाहरी प्रवासन, तो ये प्रवासी लोग हैं, ये भी जो है संवेदनशील वर्ग आएंगे। माइनॉरिटीज, माइनॉरिटीज भी संवेदनशील वर्ग में आएगी। इसी तरह से सेक्सुअली माइनॉरिटीज, यानी कि जो जिस प्रकार से ट्रांसजेंडर हो गए, ठीक है, क्वियर ग्रुप के हो गए, तो ये सेक्सुअली माइनॉरिटीज यानी इस प्रकार के जो लोग हैं वो क्या होते हैं, संवेदनशील वर्गों में होते हैं। मैंने आपको यहाँ पे कुछ ही बताया, अभी मैं आपको जब मेंस का क्लास लूँगा प्रीलिम्स के बाद, तो मैं आपको आ, मैंने आपको ये प्लान बनाया है कि सभी जीएस के लगभग एक एक जीएस को दो दो महीने में कंप्लीट करा दूंगा। तो अगले साल के लिए जो मेंस देंगे ना, उनका पूरा सिलेबस यहीं इसी प्लेटफॉर्म से खत्म होने वाला है, और बिल्कुल फ्री में, कोई चार्जेस नहीं है, और मैं आपको बिल्कुल हेल्प कर रहा हूँ इसमें पढ़ाई के लिए, ठीक है। तो ये अति संवेदनशील वर्ग है। अति संवेदनशील वर्गों में कौन कौन से वर्ग आ गए, तो आपने ध्यान देना है, वीमेन आ गई, मैंने महिलाएं, ठीक है, backward classes, schedule caste, schedule tribe, PVTGs, बच्चे, ठीक है। इसके साथ साथ जो आपका जो है पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ में है, वृद्ध आबादी है, सेक्सुअली माइनॉरिटीज़ है, प्रवासी लोग हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, यानी ये लोग क्या है, क्या अति संवेदनशील वर्ग है। अब अति संवेदनशील वर्गों के लिए क्या आप देखना हमें कि कल्याणकारी योजनाएं, ध्यान देना, यानी इनके लिए कौन कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं इन सभी सेक्शंस के लिए। महिलाओं के लिए क्या योजना है, बैकवर्ड क्लास के लिए, शेड्यूल ट्राइब के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए, बच्चों के लिए, डिसेबिलिटीज़ के लिए, वृद्ध के लिए, प्रवासी के लिए और सेक्सुअली माइनॉरिटीज और माइनॉरिटीज़ के लिए क्या क्या योजनाएं चलाई जा रही हैं। इन योजनाओं का कार्य निष्पादन कैसा है, क्या क्या चुनौतियाँ आ रही हैं, क्या क्या दिक्कतें हैं, किस प्रकार से काम हुआ है, कहाँ तक हुआ है, इस चीज़ को देखना है। अब यही जो अति संवेदनशील वर्ग है जिसके बारे में बात कर रहे हैं, इसकी रक्षा के लिए और बेहतरी के लिए कौन सा तंत्र बनाया गया है, क्या तंत्र है, कौन सा लॉ है, विधि लॉ, जिस आर्टिकल्स को हम पढ़ने वाले हैं वो क्या था, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016, तो वो विधि है। तो उसी विधि के बारे में, यानी हम सिलेबस के किस पॉइंट पे आ गए, विधि पे। इस विधि को भी पढ़ना है, यानी कि महिलाओं के लिए कौन सी विधि बनी है, बैकवर्ड क्लास के लिए कौन सी विधि बनी है, पीवीटीज के लिए, बच्चों के लिए, चिल्ड्रन के लिए, जैसे पॉक्सो एक्ट हो गया, ये विधि है, किस प्रकार से बच्चों को बचाने के लिए, किस प्रकार से सेक्सुअल हैरेसमेंट से, ठीक है, वृद्ध आबादी के लिए किस प्रकार से जो विधि बनी है, प्रवासी लोगों के लिए क्या नीतियाँ जो विधि बनी है, तंत्र क्या है, कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस इसमें इन्वॉल्व हैं, यानी कि किस प्रकार से जो है महिलाओं के लिए इंस्टीट्यूशंस हैं, महिला आयोग बना, ठीक है, इसी तरह से बच्चों के लिए बना, फिर इसी तरह से आप देखो schedule caste, schedule tribe, human right commission, फिर इस तरह से वृद्ध आबादी के लिए, प्रवासी लोगों के लिए कौन कौन से तंत्र काम कर रहे हैं, संस्थान कौन से हैं और निकाय कौन कौन से हैं, ठीक है। तो आप सिलेबस को आपने डिकोड कर लिया, यानी आपको पढ़ना क्या है, अति संवेदनशील वर्ग, यानी जो अति संवेदनशील वर्ग ये है, इसमें केंद्र और राज्य जो है कौन सी कल्याणकारी योजनाएं चला रहा है, उनका कार्य निष्पादन कैसा है, चुनौतियां वगैरह सारी चीज़ें जो है, कितना काम हुआ है, कहाँ तक हुआ है, और इनकी रक्षा और बेहतरी के लिए कौन कौन से तंत्र बनाए गए हैं, कौन कौन से लॉ बनाए गए हैं, कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे हैं, कौन कौन सी बॉडीज़ जो है ये काम कर रही हैं। तो ये हमें आपको पढ़ना है। सिलेबस के जो पॉइंट को आपने लिंक कर लिया, तो जो मैं आपको आर्टिकल पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है, जिस जो जिस आर्टिकल को मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वो कौन क्या था, दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम 2016। यानी क्या हो गया ये, ये आपका लॉ हो गया, विधि, विधि इन्हीं अति संवेदनशील वर्गों के लिए जो विधि बनाई गई है उसी को पढ़ने वाले हैं। सिलेबस को आपने लिंक कर लिया, अब आपको इस आर्टिकल को पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपने क्या किया है, सिलेबस को लिंक कर लिया। किससे, मेंस के सिलेबस को, और पॉइंट वाइज जो है मैंने आपको सिलेबस को डिकोड कर दिया। यानी सिलेबस का डिकोड करने के बाद एक आपका जो है सेक्शन उसमें के लगभग कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चीज़ें समझ में आ गई आपको। तो अब आते हैं कि right of person with disabilities ये न्यूज में क्यों रहा, पहले तो वो जान लो। तो अभी उस न्यूज में आने से पहले थोड़ा सा चीज़ें देख लो कि दिव्यांग लोग होते क्यों हैं। ठीक है, दिव्यांग यानी पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ क्या होते हैं, तो संविधान में उनके बारे में बताया गया। संविधान में मूल अधिकारों के तहत जो होता है वो सभी नागरिकों को समानता का अधिकार दिया गया। ठीक, बावजूद इसके क्या होता है कि जो दिव्यांगजन होते हैं, जैसे मान लो किसी का आ, आ, हाथ में समस्या, पैर में समस्या, मतलब इस प्रकार से जो जो शारीरिक रूप से थोड़ा अक्षम होते हैं, थोड़ा उनके उनके अंदर डिफेक्ट्स होते हैं, उनके बारे में तो दिव्यांगजनों को क्या होता है, पूर्वाग्रह का सामना करना पड़ता है। सामाजिक और मनोवैज्ञानिक और सांस्कृतिक कारणों में कलंक, भेदभाव और उपेक्षा का भी सामना करना पड़ता है, आप जानते होंगे, यानी कि भेदभाव भी होता है, कलंक भी, उपेक्षा वगैरह तमाम चीज़ें होती हैं, और इस स्वतः जो है समाज में इस प्रकार की आदतें लोगों में बनती गई हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि लोग दिव्यांगजनों की जो कैपेसिटी है ना, क्षमता, उनको कम करके आंकते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है, उनके विकास में बाधा होती है, बाधा होती है, और यह दुष्चक्र जो है वो चलता रहता है, जो उनकी उपलब्धियों को पूरी कम कर देता है। ठीक, अब इसी चीज़ के लिए, इसी चीज़ के लिए फिर क्या हुआ कि जो पीवीटीजीज ग्रुप, पीवीटीजीज बोल रहा हूँ, जो पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ हैं उनके लिए अगर भारत में आबादी देखें तो उनकी जनसंख्या कितनी है, कुल आबादी का लगभग दो दशमलव एक परसेंट, यानी बड़ा हिस्सा है उनका। ठीक है, और इसमें सभी इसमें से लगभग सत्तर परसेंट जो दिव्यांगजन है वो ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं और पचास लगभग छप्पन परसेंट पुरुष हैं। और इसी में भी सबसे अधिक जो है बात आती है कि इसमें क्या इक्कीस परसेंट जो है बुजुर्ग हैं, यानी कि वो और अधिक संवेदनशील वर्ग हैं। ये डेटा है, इस डेटा को आप अपने मेंस के आंसर राइटिंग के लिए यूज कर सकते हो, और ये चीज़ प्रीलिम्स के फैक्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, यूपीपीसीएस के लिए। ठीक है, तो अच्छा, तब आता है कि इन्हीं के बेहतरी के लिए दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 बनाया गया। ठीक, अब आता है कि इनके जो पर्सन विथ डिसेबिलिटीज है ना, उनकी चुनौतियां क्या हैं। जैसे मान लो किसने देख लिया ये संविधान में बताया गया है, लेकिन चुनौतियां क्या आती हैं कि इनके पास गुणवत्तापूर्वक शिक्षा सीमित है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर उतना डेवलप नहीं है, उन उनके लिए प्रशिक्षित शिक्षक नहीं है, शिक्षक सामग्रियाँ जो शिक्षण सामग्रियाँ होती हैं और अन्य जो हेल्पफुल रिसोर्सेज होते हैं उनकी कमी होती है। उचित और किफ़ायती स्वास्थ्य सेवाओं में भी दिक्कत होती है। ठीक है, उनके पुनर्वास के लिए सहायक उपकरण और विशेष देखभाल सेवाओं का अभाव होता है।
रोजगार के अवसर भी सीमित होते हैं, अतिरिक्त एक्सपेंडिचर होता है एक्स्ट्रा। इससे क्या होता है कि गरीबी और आर्थिक रूप से हाशिए पर रहने वाले जो लोग होते हैं वो काफ़ी अधिक संवेदनशील हो जाते हैं और वे जो है अति जो है भेदभाव से लेकर के तमाम प्रकार की दिक्कतों का सामना जो है वो करते रहते हैं। स्क्रीन रीडर और तमाम प्रकार के जो किफ़ायती सहायक जो टेक्नोलॉजी होती है उसकी कमी है। इससे डिजिटल डिवाइड का भी बढ़ावा मिलता है। मान लो किसी के पास होगा, किसी के पास नहीं होगा, तो इस प्रकार से उसमें अवसर की असमानता की बढ़ोतरी हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें जो हैं वो प्रीविटी पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ के सामने जो है वो चुनौतियाँ आती रहती हैं। तो इन्हीं चुनौतियों से निपटने के लिए दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 को बनाया गया। इसका उद्देश्य था कि जो सभी दिव्यांगजन है वो गरिमा के साथ, बिना किसी भेदभाव के साथ और जो समान अवसर हैं उनके साथ वो अपना जीवन को व्यतीत करें। और इसके लिए जो अगर देखें तो भारत इसी अधिनियम को जो है दिव्यांग अधिकारों पर जो यूएन का कन्वेंशन है उसको प्रभावी बनाने के लिए इसको बनाया गया था 2016 में। भारत इस कन्वेंशन का हस्ताक्षरकर्ता देश भी है, ठीक। तो ये आप ये आपने अधिनियम देख लिया। अब आता है कि न्यूज में क्यों था, अब थोड़ा सा चीज़ें समझ में आएंगी आपको। तो हाल ही में गिरजा सीमा गिरजा लाल और और अन्य बनाम भारत संवाद में सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों द्वारा जो दिव्यांगजन अधिकार है अधिनियम है उसको पूरी तरह से लागू नहीं करने पे निराशा व्यक्त की। जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आंध्र प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, यूपी है, पंजाब है, त्रिपुरा है और यूटी में चंडीगढ़ है, इन्होंने क्या किया कि राज्य इन्होंने जो है इनके कुछ सहित कुछ राज्य अधिनियम है इनके अलग अलग प्रावधानों को लागू कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है। जो इनके जो ऐसे ऐसे कुछ राज्य हैं जो क्या कर रहे हैं कि दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम के प्रावधानों को लागू कर नहीं पा रहे हैं, जैसे कि राज्य के आयुक्तों की नियुक्ति भी कई राज्यों में नहीं हुई है, ठीक है, राज्य निधि का गठन भी नहीं हुआ है, मूल्यांकन बोर्ड का भी गठन नहीं हुआ है, विशेष न्यायालयों की स्थापना भी वगैरह भी जो है ये दिक्कतें यहाँ पर सामने आ रही हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्देश दिया कि आपको क्या करना है कि 30 जून तक इस एक्ट के सभी प्रावधानों को लागू करना है और सोशल जस्टिस और अधिकारिता मंत्रालय को भी निर्देश दिया गया कि वह इस स्थिति पे कितना अनुपालन हुआ है कोर्ट को अपडेट देगा, ठीक है। तो ये चीज़ें पूरा आपका न्यूज में था, इसीलिए ये सारी चीज़ें आई हैं। तो अब आता है कि जो एक्ट था ना 2016 वाला, उस पर कुछ नज़र डालते हैं। तो यहाँ देखा गया कि दिव्यांगजन की परिभाषा इसमें बताई गई है। तो दिव्यांगता क्या होता है, किसी व्यक्ति की दीर्घकालीन जो होती है शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, संवेदनशील कमजोरी होती है, इसी कमजोरी को दर्शाता है, जिसमें अनेक बाधाओं का सामना करना पड़ता है, जिससे क्या होता है समान उनके दूसरे व्यक्तियों के समान उनकी भाग पूर्ण और प्रभावी भागीदारी को बाधित होती है, उनकी क्षमताओं को कम करके आंका जाता है, जिससे उनके विकास पर भी असर पड़ता है। किस पे पड़ता है? विकास पर असर पड़ता है, ठीक है। तो इस तरह से अगर देखें तो दिव्यांगजनों को मान्यता जो है वो अधिकार अधिनियम 2016 में 21 प्रकार की जो है दिव्यांग दिव्यांगताओं की पहचान की गई, यानी 21 प्रकार की दिव्यांगताएं हो सकती हैं। और इनके अधिकारों की सूची यह है कि ये सरकार की जिम्मेदारी है कि जो दिव्यांगजन है उनको समानता, गरिमा और सम्मान के साथ जीवन जीने का अधिकार दे। इसमें क्रूरता, उत्पीड़न, अमानवीय व्यवहार, हिंसा, शोषण से सुरक्षा का भी अधिकार है, ठीक है। और इनमें अन्य अधिकारों में होता है कि इनका घर घर परिवार का अधिकार होता है, प्रजनन का अधिकार होता है, मतदान का अधिकार होता है, संपत्ति के स्वामित्व और विरासत का भी अधिकार वगैरह सारी चीज़ें होती हैं। यहाँ बेंचमार्क दिव्यांगजन की बात हो रही है, यानी कि बेंचमार्क दिव्यांगता ये होती है कि इसका अर्थ ये होता है कि कम से कम चालीस परसेंट जो है वो डिसेबिलिटीज हो, चालीस परसेंट, और इसके प्रमाणकर्ता अधिकारी इसको प्रमाणित कर दें तो वो बेंचमार्क दिव्यांगता होती है, दिव्यांगजन होते हैं। ठीक है, ये चीज़ें हैं। गार्जियनशिप की भी इसमें बात होती है, जैसे मान लो कोई व्यक्ति, कोई कोई दिव्यांग व्यक्ति है, वो क्या कर रहा है कि मतलब वो वो कानूनी रूप से कोई निर्णय नहीं ले, मतलब कोई भी निर्णय नहीं ले पा रहा है, या उसके लिए कोई जो है कि दिव्यांग व्यक्ति जो है वो इस प्रकार का ऐसा कोई निर्णय नहीं ले पा रहा है जो कि उसके जीवन से संबंधित हो। तो ऐसे में होता क्या है कि स्वयं के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी निर्णय नहीं ले पाता, तो सीमित तौर पे एक गार्जियन की व्यवस्था की जाती है, ठीक, जिसे ऐसी व्यवस्था जिला न्यायालय और राज्य द्वारा अधिसूचित करके किसी जो जो अधिकारी होगा वो उसकी दिव्यांग व्यक्ति से सहमति लेगा और इसके बाद वो नामित करेगा उसको, किसको, गार्जियनशिप को। ठीक है, सीमित तौर पे जो लिमिटेड गार्जियनशिप है उसको लिए प्राधिकरण का गठन नहीं किया गया है। ठीक, ये क्या होती है कि सीमित तौर पे लिमिटेड गार्जियनशिप ये होती है कि संरक्षक और दिव्यांगजन और उसके बीच में समझ और विश्वास पे होगा। ठीक, अब इस तरह से सामाजिक सुरक्षा की बात आती है तो यह जो एक्ट है वो सरकार को दिव्यांगजनों के अधिकारों की सुरक्षा के लिए आवश्यक कार्यक्रम तैयार करने का आदेश देता है, जिससे क्या होगा कि इन कार्यक्रमों का लक्ष्य ये होता है कि स्वतंत्र रूप से उन्हें सक्षम बनाना है और एक उचित जीवन स्तर प्रदान करना है। ठीक, ये चीज़ें हैं। तो ये एक्ट के कुछ प्रमुख प्रमुख बातें हो गई। तो अगर बेंचमार्क दिव्यांगता दिव्यांगता के लिए मान लो कोई व्यक्ति है दिव्यांग चालीस परसेंट से अधिक उसकी डिसेबिलिटी या चालीस परसेंट तक वो डिसेबल है, तो उसके लिए उसको बोलते हैं बेंचमार्क दिव्यांगता। तो उसके लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। तो इसमें शिक्षा को देखना है, छः से अठारह वर्ष के आयु वर्गों के लिए निःशुल्क शिक्षा है और बाद में जो है सरकारी सहायता प्राप्त जो भी संस्थान होंगे उसमें पाँच परसेंट का रिजर्वेशन होगा। सरकारी नौकरियों में कम से कम चार परसेंट का रिजर्वेशन होगा और निजी सेक्टर भी इसको प्रोत्साहित करेंगे और कर कम से कम पाँच परसेंट व्यक्ति दिव्यांगजन होने चाहिए और आर्थिक सहयोग भी यहाँ पे प्रावधान होता है। ठीक है, बेंचमार्क दिव्यांगता से जो ग्रसित व्यक्ति होते हैं। लेकिन क्या है कि अब आता है ना कि अभी आप ऊपर पढ़ रहे होगे कि जब आपने पढ़ा था कि संवेदनशील वर्गों के लिए विधि मतलब तंत्र और उनके कार्य निष्पादन, यानी कितना कार्य हुआ है, क्या चीज़ें उसकी चल रही हैं, तो अगर देखें तो जो आपका पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ एक्ट है वो कहीं ना कहीं उसमें बहुत सारी दिक्कतें आ रही हैं, व्यवहारिक चुनौतियां हैं और किस प्रकार से चुनौतियां वो चीज़ देखो और क्या-क्या जिम्मेदारी कारण है। तो संसाधन का अपर्याप्त आवंटन है, जैसे कि मान लो कि जब तक संसाधन नहीं होंगे, जब तक वित्त फाइनेंस की व्यवस्था नहीं होगी, तो क्या होगा, कोई भी एक्ट हो या कोई कानून हो या कोई भी नियम बना दो आप जो है वो पालन अनुपालन उसका हो नहीं सकता। ठीक, तो अभी संसदीय स्थायी समिति ने भी जो है अलग-अलग कार्यक्रम शुरू किए गए थे, उनके अपर्याप्त आवंटन पर प्रकाश डाला था। ठीक, इसी तरह से देखें तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निःशक्त पेंशन योजना में तीन सौ रुपये या पाँच सौ रुपये प्रति माह की जो है निःशक्तता पेंशन होती है। तो वर्तमान में अगर स्थिति देखें महंगाई की या फिर जो इन्फ्लेशन रेट्स हैं बहुत ज़्यादा हाई हैं, तो इसमें तीन सौ पाँच सौ रुपये में कुछ होने वाला है नहीं महीने में, ठीक है। समन्वय संबंधी जो है वो समस्याएं होती हैं, जैसे दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम है, उसके इफेक्टिव क्रियान्वयन के लिए राज्यों और जिलों की सक्रिय भागीदारी बहुत ज़रूरी है। और ऐसे में क्या होता है कि अलग-अलग जो विभाग होंगे, अलग-अलग एजेंसी होंगी, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन अच्छा होना चाहिए। तो ये कोऑर्डिनेशन को इस्टेब्लिश करना एक बहुत बड़ा दुर्लभ कार्य है। और यही राज्यों ने, यही सुप्रीम कोर्ट ने भी उल्लेखित किया है कि कई राज्यों ने जो है अपने यहाँ दिव्यांगजन अधिकारों के अधिकारों को पूरी तरह से लागू नहीं किया है, ठीक है, बात ये है। इस तरह से पुनर्वास की सेवाएं जो हैं कि लिखा गया कि सत्तर परसेंट जो दिव्यांग दिव्यांगजन है यानी सिक्सटी नाइन परसेंट लगभग क्या है ग्रामीण क्षेत्र में है, तो वहाँ ग्रामीण क्षेत्रों तक जो सर्विस की उपलब्धताएं हैं, ठीक है, सर्विस डिलीवरी हो गया या फिर सेवाओं की पहुँच हो गई या फिर जो आपका उपलब्धता है, उपयोगिता है, किस प्रकार से संसाधनों का पर्याप्त पहुँच है, इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव है, तो ऐसे में क्या है कि जो पुनर्वास सेवाएं होती हैं वो वहाँ पे पहुँच भी नहीं सकती। और सबसे बड़ी बात है कि लागत के मानक के अनुसार वो है पर्याप्त भी नहीं है, पेशेवर क्षेत्रों, पेशेवर लोगों की भी कमी है इस क्षेत्र में। शैक्षिक सशक्तिकरण में बाधा है, कई कई दिव्यांगजनों को क्या है कि शैक्षिक रूप से सशक्त बनाने के लिए बजटीय आवंटन में कोई परिवर्तन भी नहीं हुआ है। कुछ फेलोशिप को छोड़कर कोई ऐसा लक्ष्य जो है ऐसा है नहीं जो उसको प्राप्त कर लिया गया हो, ठीक है। सरकारी संस्थानों या फिर अगर आप देखो कोई व्यक्ति दिव्यांग है, बहुत सारे जो इसमें एक सामाजिक कलंक भी जुड़ा हुआ है, इसमें नहीं दिया हुआ, सामाजिक कलंक भी जुड़ा हुआ है। कैसे? जो दिव्यांगजन है ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग जो सिक्सटी नाइन परसेंट निवास करते हैं, उनको क्या है कि जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं वो शारीरिक क्षमताओं को या फिर उनकी जो क्षमताएं हैं उसको देखते हुए उनको कमतर रखते हैं और ऐसे में उन्हें जो है शिक्षा के लिए भी नहीं भेजा जाता अलग कहीं पढ़ने के लिए। उससे क्या होता है कि वो शैक्षिक रूप से भी पिछड़ गए और बिल्कुल ऐसा नहीं है कि उन उनके अंदर कैपेसिटी नहीं है, बल्कि कि उनके अंदर और अधिक कैपेसिटी होती है। पहले विकलांग बोला जाता था, लेकिन प्रधानमंत्री ने ही जो है एक शब्द को चेंज करके दिव्यांग किया। तो दिव्यांग मतलब उसमें कोई एक ऐसा अंग है जो काफ़ी अधिक एक्टिव है, जो अन्य के मुकाबले, अन्य लोगों के मुकाबले काफ़ी अधिक जो है वो कार्य कर सकता है या उसके कार्य निष्पादन क्षमता अधिक है। तो ऐसे में ये चीज़ें देखें तो उनको समा, ये सामाजिक कलंक भी एक सामाजिक बुराई भी है कि लोग जो है दिव्यांगों को कमतर करके आंकते हैं। डेटा रिसर्च का अभाव भी है, अपडेट डेटा, विश्वसनीय डेटा, अलग अलग तरह के जो बेंचमार्क है उसके वर्गीकृत डेटा का अभाव है, जिससे क्या होता है कि कई बार जो होती हैं वो नीति निर्धारण में और हस्तक्षेपों में दिक्कतें आती हैं। हालांकि सरकार ने कुछ पहल भी किया है, सरकार ने कुछ जैसे प्रमुख योजनाएं लाई हैं, जैसे मान लो सामाजिक सशक्तिकरण के लिए कौन कौन सी योजनाएं हैं उसको देखना, सुगम भारत अभियान, विशिष्ट दिव्यांगता पहचान योजना, फिर उन्हें शारीरिक सशक्तिकरण के लिए उपकरण खरीद कर रही है, फिटिंग के लिए सहायता दे रही है, आर्थिक सशक्तिकरण के लिए कौशल प्रशिक्षण के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना लाई है, रियायती ऋण भी मिलता है, शैक्षिक सशक्तिकरण के लिए इनके लिए छात्रवृत्ति है और दीनदयाल दिव्यांग पुनर्वास योजना भी सरकार चला रही है। ये योजनाएं हैं, इसको आप लिख सकते हो।
ठीक है, ये चीज़ें हैं। कुछ नीति भी आई है, जैसे कि इसमें जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी थी, नई शिक्षा नीति, उसमें भी दिव्यांगजनों के लिए समावेशी शिक्षा की बात की गई। इसी तरह से आप देखो तो सामाजिक न्याय मंत्रालय भी कई सारी जो है वो एक्ट को बना करके और इस प्रकार से उन चीज़ों को कार्य निष्पादित कर रहा है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय भी जो है मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम के तहत जो है दिव्यांगजनों के कार्यों को या दिव्यांगजनों के लिए काम कर रहा है। इसी तरह से अगर देखें तो स्पीडा जो है यानी निःशक्त अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के लिए कार्यान्वयन के लिए योजना लाई गई थी, सुगम भारत योजना, इसको 2015 में शुरू किया गया था। सुगम भारत योजना का उद्देश्य यही है कि जो उन्हें बाधा रहित कोई अनुकूल परिवेश मिले, परिवहन प्रणाली मिले, सूचना और संचार का इकोसिस्टम तैयार हो, उनके लिए कौशल विकास हो, ठीक है। इसी तरह से कुछ भारत ने अब है अंतर्राष्ट्रीय जो है वो पहलों का भी हस्ताक्षर करता है, जैसे कि एशिया और प्रशांत रीजन में जो दिव्यांगजन हैं उनको वास्तविक बनाने के लिए इंच इंचियोन स्ट्रैटेजी। इसी तरह से अगर देखें तो विवाको मिलेनियम फ्रेमवर्क है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह जो है कुछ जो है अंतर्राष्ट्रीय पहलुओं पे भारत तो हस्ताक्षर करता है। लेकिन ये अब बात आती है कि इतनी सारी चुनौतियों का आपने देखा तो सामने आपके पास एक विज़न होना चाहिए कि हम इससे आगे कैसे निपट सकते हैं। यूपीएससी के मेंस में इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। कोई भी कमी बताओगे आप, कोई भी आलोचना लिखोगे या आलोचनात्मक विवरण लिखोगे तो बाद में उसका पॉजिटिव एंडिंग बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है वो चीज़ समझो। तो राज्यों को सहायता प्रदान करना बहुत इंपॉर्टेंट है केंद्र द्वारा, इनको विशेषज्ञ सलाह देना, लक्ष्यों संसाधनों के साथ मार्गदर्शन देना, इन एक्ट्स के प्रावधानों को लागू करना काफ़ी ज़रूरी है। सहयोग को बढ़ावा देना है, जैसे कि सरकारी निकायों में, सिविल सोसाइटी में, निजी सेक्टर के बीच में, इससे सहयोग बढ़े। सभी जो दिव्यांगजन हैं उनके अधिकारों को, उनके जो समावेशन को, इंक्लूजन को बढ़ावा दिया जाए। पहुंच में सुधार हो, जैसे डिजिटली, भौतिक, परिवहन, इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट्स हों, ठीक है। जो नीति है और जो वास्तविकता है उसके बीच में सामंजस्य हो और वास्तविक रियल टाइम डेटा के आधार पे जो है निगरानी करके उनकी जो लक्ष्य है उनको प्राप्त किया जाए, जो नीति बनाई जा रही है। प्रभावी मूल्यांकन हो, ठीक है, उनके जो जितनी काम हो रहे हैं उनके क्रियान्वयन हो, निगरानी हो, मूल्यांकन हो। इससे क्या होगा कि जो रीजनल चैलेंजेस हैं उसको हम लोग जो है उसमें रिसर्च करके, उसको बढ़ावा दे करके जो है रिसर्चेज में उनकी चुनौतियों को हम निपट सकते हैं। सोशल ऑडिट हो, सबसे इंपॉर्टेंट सोशल ऑडिट हो। इससे क्या होगा कि जो, जो भी सोशल ऑडिट होगा तो जो कार्यक्रम होंगी, जो योजनाएं होंगी, सरकार सोशल ऑडिट करेगी तो इससे क्या होगा कि जो प्रभावी उसका निष्पादन है, ठीक है, वो हो पाएगा, इफेक्टिव डिलीवरी हो पाएगी, सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार होगा और इसे प्राथमिकता के आधार पर लागू करने से कहीं ना कहीं दिव्यांगजनों के अधिकारों को जो है वो उनके वास्तविक अधिकारों की प्राप्ति हो पाएगी। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा कि जो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम है उसमें क्या चुनौतियां हैं, क्या है वो, बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ क्या होती है, न्यूज में क्यों था और 30 जून तक इसको लागू करना है। साथ ही इसको सिलेबस से हमने लिंक किया, आगे की राह देखी, ये चीज़ें हमने देख लिया, ये आर्टिकल कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आर्टिकल आता है स्ट्रीट वेंडर एक्ट 2024।
Protection of livelihood and regulation of street vending, यानी कि जो स्ट्रीट वेंडर होते हैं उनकी आजीविका के लिए, उनके संरक्षण, उनके विनियमन के लिए एक एक्ट आया था 2014 में। यही बात इसमें की जा रही है इसी एक्ट में। जो स्ट्रीट वेंडर एक्ट्स हैं वो भी क्या है, अति संवेदनशील वर्गों में है। मैंने आपको क्या पढ़ाया, मैंने आपको बताया इसमें कि, तो इसमें मैंने आपको बताया था कि स्ट्रीट वेंडिंग जो एक्ट है वो आप देखो तो इसमें जो अति संवेदनशील वर्ग है ना, अति संवेदनशील, इसी में माइग्रेंट्स भी आते हैं। तो जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उसमें माइग्रेंट्स की संख्या लगभग सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट है जो स्ट्रीट वेंडिंग का काम करती हैं। जैसे दिल्ली, मुंबई जैसे महानगरों में अधिकतर जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं वो माइग्रेंट्स ही हैं। तो इसी, इसमें थर्टी परसेंट स्थानीय लोग भी होते हैं। तो इसी, इसी तरह से इनके लिए एक विधि बनाई गई स्ट्रीट वेंडिंग एक्ट 2014 में, और वो विधि जो है वो खबरों में रही है, स्ट्रीट वेंडर आजीविका संरक्षण और स्ट्रीट वेंडिंग का विनियमन अधिनियम 2014। अब इसका एक दशक पूरा हुआ है, इसलिए खबर में थी, न्यूज़ में थी, और न्यूज़ में थी तो इसमें बहुत सारे चैलेंजेस भी आए हैं इस स्ट्रीट वेंडिंग एक्ट में। और इसको मैंने आपको P T three sixty five जो विजन वाली है उसमें भी कराया था, और इसके बाद सितंबर वाली मंथ की मैगजीन में भी लगभग जो है मैंने इसको कवर किया है। स्ट्रीट वेंडर होते क्या है कि इसकी संख्या अगर देखें पूरे देश में तो लगभग दस मिलियन है, यानी कि एक करोड़ के आसपास लोग होते हैं, ठीक है, एक करोड़ के लोग। और दिल्ली मुंबई जैसे शहरों में इसकी सबसे अधिक संख्या है, और इधर प्रवासी हैं। मैंने आपको बताया ना कि माइग्रेंट्स, तो जो संवेदनशील वर्ग है उसमें माइग्रेंट भी आते हैं। संवेदनशील वर्गों में मैंने आपको बताया भी था पहले कि माइग्रेंट्स आते हैं, और ये जो स्ट्रीट वेंडर है इसमें प्रवासी सबसे अधिक हैं। इनका अगर सरकारी अगर अनुमान देखें तो कुल, कुल अर्थव्यवस्था में इनका योगदान जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, और इनकी जो अनौपचारिक रोजगार है उसमें स्ट्रीट वेंडिंग की हिस्सेदारी लगभग फोर्टीन परसेंट है। कितना? अप्रॉक्स फोर्टीन परसेंट। और ये होते क्या है कि जो गरीब लोग होते हैं ना उनके लिए अगर स्ट्रीट वेंडिंग सबसे क्या होता है, कम पूंजी भी लगती है और स्वरोजगार का सबसे बेस्ट जो है वो विकल्प इसमें होता है स्ट्रीट वेंडिंग में। चुनौतियाँ क्या होती हैं तो अगर देखें तो इनके अगर देखें तो कम आय है, रोजगार का जो अनियमित स्ट्रक्चर है, बिक्री में उतार चढ़ाव हो सकता है, इससे वित्तीय असुरक्षा बनी रहती है, और जो कर्ज है यानी अनौपचारिक जो कर्ज है या औपचारिक कर्ज है वहाँ तक उनकी पहुँच जो होती है वो नकारात्मक रूप से प्रभावित होती है। अब इसमें कामकाजी स्थिति भी खराब होती है, कई कई घंटों तक वेंडिंग करना, लू और कठिन मौसम स्थितियों में काम करना, अनेक प्रकार का जो आश्रय स्थल है, परिवहन है, भंडारण, स्टोरेज कैपेसिटी, ये सब चीज़ों की कमी तो यहाँ होती ही है। बुनियादी सुविधाओं की पहुँच का समस्या यानी करना ही पड़ता है, जैसे छेड़छाड़ वगैरह, यौन उत्पीड़न वगैरह की जो चीज़ें होती हैं उसके प्रति भी ये काफ़ी सुभेद होते हैं, वनरेबल होते हैं। स्ट्रीट वेंडर के समेत कुछ संवैधानिक प्रावधान भी हैं, जैसे कि आर्टिकल उन्नीस एक जी कहता है कि कोई पेशा अपनाने या कोई भी व्यवसाय या व्यापार कारोबार करने का अधिकार है आपके पास। आर्टिकल थर्टी नाइन ए यह भी बोलता है कि पुरुष और महिला सभी नागरिकों को आजीविका के समान रूप से पर्याप्त साधन हासिल होने का अधिकार है। आर्टिकल 39 बी यह भी बोलता है कि समुदाय के जो भी भौतिक संसाधन हैं, ठीक है, उनके स्वामित्व का, नियंत्रण का ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन हो कि सामूहिक हितों की पूर्ति हो और लोगों की भलाई हो सके। ये बातें यहाँ पे की जा रही हैं। भारत में जो स्ट्रीट वेंडर उनके अधिकारों का कैसे विकास हुआ, इस बात की यहाँ पे बताई गई है एक डायग्राम में। जैसे कि बॉम्बे हॉकर यूनियन बनाम अन्य बाद में उन्नीस सौ पचासी में सुप्रीम कोर्ट ने लाइसेंस, हॉकर लाइसेंस देने के लिए और नो हॉकिंग और हॉकिंग क्षेत्र के लिए एक प्रणाली बनाने की बात कही थी और यही चीज़ आगे निकलकर 2014 में स्ट्रीट वेंडिंग एक्ट जो है वो बना, जिसमें बहुत सारे बीच में उतार चढ़ाव आते आए, ठीक है। तो इसको देखना है आपको। इसमें एक चीज़ आपको देखना है कि सोदान सिंह बनाम भारत नई दिल्ली नगर पालिका वाद में सुप्रीम कोर्ट ने बोला स्ट्रीट टेंडर को कि संविधान का आर्टिकल नाइनटीन वन जी के तहत व्यवसाय जारी करने का अधिकार इन्हें है, ठीक। तो इन्हीं के लिए जो है 2014 में जब मोदी सरकार आई तो स्ट्रीट वेंडर आजीविका संरक्षण और विनियमन अधिनियम 2014 को बनाई, जिसमें बताया गया कि ये क्या है कि स्ट्रीट वेंडिंग अविनियमित अनौपचारिक अर्थव्यवस्था का हिस्सा है, इसलिए शहर के जो सिविल अधिकारी होंगे, पुलिस अधिकारी होंगे, थोक विक्रेता होंगे या रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन होगा कई निवासियों का, इनके द्वारा कानून के उल्लंघन के तौर पर देखा जाता है, ठीक। तो ऐसे में अगर देखा जाए तो शहरी जो स्ट्रीट वेंडर उसके संबंध में भारत की जो राष्ट्रीय नीति उसमें स्ट्रीट वेंडर को पॉजिटिव रूप से मान्यता दी गई, लेकिन फिर भी क्या होता है कि जो शहरी योजना निर्माण होता है उसमें स्ट्रीट वेंडर को शामिल करने की चुनौती होती है, वो अनसुलझी रहती है। जैसे मान लो कि अभी आप देखो ना, और ट्रैफिक पुलिस वाले क्या करते हैं कि जैसे कि आप इस जितने ठेले वाले होंगे आसपास लगाए होंगे शहरों के आसपास जो भी जो मतलब तो उन लोगों को मार मार के भगाया जाता है। जबकि अगर देखा जाए तो भारत की जो पूरी राष्ट्रीय नेशनल पॉलिसी है ना, वो क्या है कि वो पॉजिटिव रूप से स्ट्रीट वेंडरिंग को मान्यता देती है, ठीक है। तो कई बार ये भी चीज़ें विवाद इसमें हुआ है। तो इसी एक्ट में ये प्रमुख प्रावधान था कि स्ट्रीट वेंडर की परिभाषा क्या होगी। तो कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति जो गली गली में, सड़क में, फुटपाथ में, एक स्थान से दूसरे स्थान पे जो जनता उसको सामग्रियों का, वस्तुओं का और फूड जो प्रोडक्ट्स हैं उनका बिक्री करता है, सेवाएं देता है, वो स्ट्रीट वेंडर या पथ विक्रेता कहलाता है। और वेंडिंग जोन की परिभाषा ये मैंने आपको पढ़ाया था vision ias के पीटी में कि जो लोकल अथॉरिटी होगी उसके द्वारा स्ट्रीट वेंडर को वेंडिंग, स्ट्रीट वेंडिंग हेतु क्या है किसी क्षेत्र में लोकेशन को दी जाएगी जिसमें फुटपाथ, साइडवाक, पटरी वगैरह शामिल होंगे। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि वेंडिंग जोन में कोई वार्ड, जोन, कस्बे, शहर की आबादी केवल 2.5% हिस्सा ही आएगा। यानी जितनी आबादी है कोई शहर की उसका टू दशमलव दो दशमलव पाँच परसेंट हिस्सा ही वेंडिंग जोन में आता है। स्ट्रीट वेंडिंग योजनाएं क्या होती हैं कि स्थानीय पदाधिकारी होंगे उसको स्ट्रीट वेंडिंग जो है योजनाएं तैयार करनी चाहिए, जिसमें कि वेंडिंग जोन की पहचान करना है, कौन कहाँ पे वेंडिंग जोन लगेंगे, स्थानीय योजनाएं बनाना है और वस्तुओं सेवाओं के कुशल और लागत प्रभावी वितरण के लिए उपाय करने हैं। अब इनका कर्तव्य है, स्ट्रीट वेंडर का कर्तव्य यह है कि कोई भी कानून होगा, विनियम उसका पालन करना है, वेंडिंग शुल्क का भुगतान करना है, सुरक्षा स्वच्छता के मानकों का ध्यान रखना है। सरकार के कर्तव्य यह है कि इनके लिए रेहड़ी पटरी वालों के लिए ऋण के लिए, बीमा की, सामाजिक सुरक्षा की और अन्य कल्याणकारी योजनाओं के लिए हमें प्रोत्साहन का उपाय कर सकती है। ठीक, ये बातें हैं। अब इस, इस, इसी एक्ट के तहत, इसी अधिनियम के तहत स्ट्रीट वेंडर के अधिकारों को बताया गया है इसमें। ऐसे इसमें क्या है कि व्यवसाय करने के अधिकार इनके पास हैं स्ट्रीट वेंडर को, ठीक है। उत्पीड़न से बचाव के लिए भी स्ट्रीट वेंडर के पास अधिकार है, ठीक है। स्थानांतरण या बेदखली के लिए भी जो है उनको तीस दिनों की पूर्व सूचना के बिना नहीं हटाया जा सकता। माल की पुनः प्राप्ति वगैरह जब्त किया जाना अगर है तो वो क्या होना चाहिए कि अगर कोई जब्त किया गया है तो उसी दिन या उसके उसके स्ट्रीट वेंडर के दावे के दो कार्य दिवसों के बीच में जो है उसे वापस करना चाहिए, ठीक। जो अगर कोई माल की जब्ती वगैरह हो जाती है कई बार, तो ये चीज़ें हैं इसमें स्ट्रीट वेंडर के एक्ट में ये अधिकार उन्हें दिए गए हैं। तो अब आता है कि अधिनियम के तहत प्रमुख निकाय कौन कौन से स्थापित किए गए। तो आपने उसको देखा होगा सिलेबस के पॉइंट में कि प्रमुख निकाय की बात वहाँ की जा रही है। इसमें कोई जो जनसंख्या जो सम, अति संवेदनशील वर्ग हैं उनके लिए प्रमुख निकाय संस्थान वगैरह की बातें यहाँ पे की जा रही हैं। तो टाउन वेंडिंग समिति की यहाँ पे बात है। इसी में ग्रेवियंस जो आ, का शिकायत निवारण जो समितियाँ हैं, ठीक है, ग्रेवियंस रिड्रेसल कमिटीज़ हैं, उनकी बात यहाँ पे होगी। तो टाउन वेंडिंग समितियाँ क्या हैं, इसका स्ट्रक्चर देखें तो टाउन वेंडिंग समितियाँ में जो अध्यक्ष होता है ना, वो नगर पालिका आयुक्त या जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ होता है वो होता है। और इसमें क्या होता है कि इसमें स्थानीय प्राधिकरण के लोग होंगे, योजना प्राधिकरण के लोग होंगे और लोकल पुलिस के लोग होंगे, जिसमें कम से कम फोर्टी परसेंट स्ट्रीट वेंडर होंगे। और इसमें भी दो एक तिहाई, वन थर्ड, फोर्टी परसेंट का भी एक दर, मान लो कि जिसमें कि सौ लोग हैं, सौ में से चालीस लोग क्या होंगे, स्ट्रीट वेंडर होंगे, उसमें भी एक तिहाई जो है मैक्सिमम वो क्या होंगे, वो आपकी महिलाएं होनी चाहिए। और कार्य ये देखना है कि स्ट्रीट वेंडर का जो सर्वेक्षण है वो होना क्या चाहिए कि प्रत्येक पाँच साल में कम से कम एक बार उसका किया जाए। वेंडिंग प्रमाण पत्र जारी करने के लिए मतलब चौदह वर्ष अधिक आयु के लोगों को वेंडिंग दिया जाएगा, ठीक है। और इसमें भी S C, S T, O B C महिलाओं को जो है प्राथमिकता दी जाएगी, दिव्यांगजनों को और अल्पसंख्यकों को। चाहे तो अगर गैर अनुपालन होगा तो वेंडिंग प्रमाण पत्र को रद्द भी हो सकता है और इसके खिलाफ अपील कर सकता है तो ये जो टाउन वेंडिंग कमेटी, इसके खिलाफ हम लोकल अथॉरिटी में अपील कर सकते हैं, जैसे नगर पालिका, नगर पंचायत वगैरह में। इसी तरह से ग्रेवियंस रिड्रेसल कमेटीज़ भी होती हैं, जो जिसकी नियुक्ति क्या होगी, सरकार अगर चाहे तो एक या एक से अधिक जो है ग्रेवियंस रिड्रेसल कमेटीज़ की यानी शिकायत निवारण समितियाँ की गठन कर सकती है। और ये करेंगे क्या कि जो स्ट्रीट वेंडर होंगे उनकी शिकायतों का, विवादों का समाधान करेंगे। इसका अध्यक्ष एक सिविल जज होगा या न्याय जुडिशियल मजिस्ट्रेट होगा। दो पेशेवर जो होंगे वो समाधान के लिए होंगे और इसके खिलाफ अपील की जाएगी कहाँ पे, स्थानीय जो प्राधिकरण होगा उसके खिलाफ। तो ये दो ये स्थानीय निकाय हैं और इस स्थानीय निकाय को आपने देख जो जो निकाय बनाए गए हैं किसके लिए, स्ट्रीट वेंडर के लिए, और ये आपका सिलेबस में पॉइंट मेंशन है।
तो अभी आते हैं कि स्ट्रीट वेंडर एक्ट 2014 जब आया था उसके समक्ष कौन कौन सी चुनौतियां हैं। तो सभी स्ट्रीट वेंडर का जो है, जो संसद की अस्थायी समिति है ना, संसद की जो अस्थायी समिति, इसने बताया कई सारी चुनौतियों को। और ये संसद की अस्थायी समिति जब कुछ बताती है तो वो चीज़ें बड़ी प्रमाणिक होती हैं। जैसे कि अभी एएसआई पे संसदीय अस्थायी समिति की आई, बात आई थी। इसी तरह से मैंने बहुत सारे आपको जो है बताया। तो सभी स्ट्रीट वेंडर का यहाँ पे पंजीकरण होता नहीं है। कई बार क्या होती है कि निष्कासन के प्रति असुरक्षा की भावना बनी रहती है। कई सारे जो शहरी स्थानीय निकाय हैं उसमें तो टीबीसी का गठन भी नहीं हुआ, टाउन वेंडिंग कमेटी का। इसमें क्या होता है कि लगभग साठ परसेंट सरकार ही मनोनीत करती है। तो कई बार होता क्या है कि जो जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं या जो उनका उनका प्रतिनिधित्व हो नहीं पाता है। राज्यों द्वारा कई बार क्रियान्वयन में ढिलाई हो रही है। कई सारे राज्य अभी भी प्रावधानों को लागू कर नहीं रहे हैं, किया जाना उनके बाकी है। ठीक है, अगर देखें तो कई केवल थर्टी परसेंट शहरों, थर्टी वन परसेंट शहरों ने ही योजना के तहत स्ट्रीट वेंडिंग प्लान भी बनाया है। कई सारे राज्य जो असम वगैरह हैं उन्होंने उन्होंने क्या है वेंडिंग प्लान बनाए बिना ही वेंडिंग जोन को नोटिफाई कर दिया है। केवल नौ राज्यों ने ही जो है ग्रीवेंस रेड्रेसल कमेटी का गठन किया है, जिसमें कि केरल, पंजाब वगैरह है। और इसमें आधुनिक शहरीकरण में इसे शामिल नहीं किया जा रहा। कई बार जो स्ट्रीट वेंडर को स्मार्ट सिटी जो विकास हो रहे हैं उसमें मास्टर प्लान बनाया जा रहा है, शहरीकरण में स्ट्रीट वेंडर्स को इसमें शामिल नहीं किया जा रहा है। हालांकि जो है सरकार क्या कर रही है, स्ट्रीट वेंडर के लिए कई सारी सरकार ने पहल की है, जैसे कि पीएम स्वनिधि योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना किसी जमानत राशि के लिए क्या होता है, इनके कार इनको ऋण मिल जाता, कर्ज मिल जाता है। शहरी स्ट्रीट वेंडर को सहायता, दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन का एक जो है ये कंपोनेंट है, जिसमें कौशल विकास, छोटे छोटे सूक्ष्म उद्यम विकास और कर्ज की उपलब्धता का प्रावधान होता है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 भी है, जिसमें कि स्ट्रीट वेंडिंग को लिए फूड विक्रेताओं के लिए जो कौशल प्रदान करना है, ठीक है, regression of the prior learning है, इस कंपोनेंट के तहत वो प्रावधान किया गया है। आगे की राह अब क्या हो सकती है, संसदीय स्थायी समिति ने कुछ सिफारिशें की है, जैसे कि इन्हें क्या है, इन्हें स्मार्ट कार्ड जारी किया जाए, जिससे क्या होगा कि जो कागज आधारित दस्तावेज होंगे उसकी तुलना में बहुत इंपॉर्टेंट है। स्मार्ट इसमें स्मार्ट कार्ड जारी करें, जैसे कि पहचान का और वेंडिंग प्रमाण पत्र का। सभी टाउन वेंडिंग कमेटी को मजबूत करें, जल्दी से जल्दी उनका गठन हो, और बिना टाउन वेंडिंग कमेटी के किसी भी जो है वो जो क्या होता है ना कि ये वेंडर्स को बेदखली नहीं कर सकते, उसका स्थानांतरण भी नहीं कर सकते। इनका प्रतिनिधित्व का नियमित रूप से निगरानी हो और आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय जो इस डेटाबेस को भी बनाए। समावेशी शहरीकरण को इसमें सुनिश्चित किया जाए। स्ट्रीट वेंडर को जो है, जो भी विकासात्मक मिशन हो रहे हैं, जो भी शहरी नियोजन की प्रक्रियाएं हो रही हैं, उसमें इंटीग्रेट करें। स्मार्ट सिटी मिशन के तहत इसमें परामर्श किया जाए। मास्टर प्लान बनाने वाली समिति में स्ट्रीट वेंडर का समुदाय प्रतिनिधित्व हो। इसी तरह से जो ग्रीवेंस रेड्रेसल कमेटी है उसमें शहरों में गठन किया जाए, उनको प्रोत्साहित किया जाए, शिकायत पर कार्रवाई का पता लगाया जाए, इनके लिए पारदर्शिता हो, एक मोबाइल एप्लीकेशन हो, कितना इसमें अधिनियम के कार्यान्वयन में प्रगति और इसकी समीक्षा के लिए एक निगरानी समिति बनाई जाए और शहरी स्थानीय समितियों द्वारा इफेक्टिव जो उसका क्रियान्वयन के लिए मान्यता देने के लिए सर्वेक्षण हो और वार्षिक सर्वेक्षण इसका आयोजन किया जाए। ये सारी चीज़ें जो हैं वो इस एक्ट को प्रभावी तौर पे बना सकती हैं और ये आगे की राह आप मेंस के आंसर राइटिंग में भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब हम लोग आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये, national human right commission NHRC।
सुर्खियों में क्यों रहा समझेंगे, पृष्ठभूमि समझेंगे, इसकी क्या मान्यता है, किस प्रकार से ये भारतीय मानवाधिकार आयोग करता क्या है, इसकी कुछ चुनौतियां हैं, मुद्दे हैं और आगे की राह भी है। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को समझने से पहले थोड़ा सा मैं आपको यहाँ बता दूं कि ये इस सिलेबस के किस पॉइंट से लिंक हो रहा है। तो सिलेबस का आप ये पॉइंट नंबर आप देखो दसवां, सिलेबस का पॉइंट नंबर दसवां देखो, सांविधिक विनियामक और विभिन्न अर्ध न्यायिक निकाय, नीति आयोग और उसके समक्ष विशेषताएं और उसका कार्यभाग, ये सम, ये चीज़ें हैं, बातें हैं। तो पॉइंट नंबर टेन में डायरेक्टली जो है ये इंक्लूडेड है। ठीक है, तो अब आता है कि मानवाधिकार, भारतीय मानवाधिकार है क्या, पहले तो ये जान लो ये क्या है, एक सांविधिक निकाय है, जो बताया ना सांविधिक निकाय, ये इंपॉर्टेंट है। भारतीय, भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत स्थापित किया गया और इसे जो है दो हज़ार छह में फिर दो हज़ार उन्नीस में इसका संशोधन किया गया। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, न्यू दिल्ली में। ठीक है, ये चीज़ें आपने देख लिया। यह एक्ट क्या करता है कि जो मानवाधिकार है उसके लिए व्यक्ति का जीवन, स्वतंत्रता, समानता, गरिमा, इनके अधिकारों को डिफाइन करता है। और इन अधिकारों की गारंटी कौन कहाँ दी गई है? संविधान में दी गई है। और अंतर्राष्ट्रीय जो भी जो भी कन्वेंशन है उसमें भी यहाँ पे शामिल किया गया है और भारत के न्यायालय द्वारा इसे लागू किया जा सकता है। नियुक्ति इसमें कैसे होती है इस, इस आयोग में? तो आयोग के जो, इसको आप, आपने लक्ष्मीकांत में पढ़ा होगा कि आयोग के जो अध्यक्ष और सदस्य उसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा पीएम के अध्यक्षता वाली समिति के सिफारिश पर होती है। इसमें कि लोकसभा अध्यक्ष होते हैं, गृह मंत्री का, गृह मंत्रालय का प्रभारी मंत्री होता है, लोकसभा और राज्यसभा में विपक्ष का नेता होता है और राज्यसभा का उपसभापति होता है। इंपॉर्टेंट है, राज्यसभा का उपसभापति भी होता है। ये क्या होती है? समिति होती है। ठीक है, कार्यकाल, अब इसको आपने लक्ष्मीकांत में पढ़ा होगा, मुझे पता है, और इसमें बहुत कुछ बताने के लिए नहीं है कि एनएसआरसी के, एनएचआरसी के जो अध्यक्ष होंगे और सदस्य होंगे वो तीन साल या सत्तर वर्ष की आयु तक रहेंगे। ठीक है, और पुनर्नियुक्ति के लिए पात्र होते हैं दोनों लोग, अध्यक्ष या सदस्य। इसको हटाया कैसे जाएगा? तो सुप्रीम कोर्ट से परामर्श के बाद जो है अगर कोई सिद्ध कदाचार हो या अक्षमता हो तो राष्ट्रपति के आदेश पर पद से हटाया जाएगा। इसकी शक्तियां जो हैं सिविल प्रक्रिया अधिनियम के तहत भी हैं। सिविल न्यायालय की सभी शक्तियां होती हैं, गवाहों को बुलाने के लिए, उपस्थित सुनिश्चित करने के लिए, शपथ पे जांच करने के लिए, किसी भी दस्तावेज की खोज करने के लिए, प्रस्तुति करने के लिए, साक्ष्य प्राप्त करने के लिए ये होता है। इसमें अगर अभी यहाँ पर बनाया भी गया है तो भारत का एक मुख्य जो है सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या सुप्रीम कोर्ट का एक जज इसका अध्यक्ष होगा। पांच पूर्णकालीन सदस्य होते हैं जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट का एक सेवानिवृत्त जो होगा, एक किसी एक हाई कोर्ट का होगा, तीन मानवाधिकार जो सदस्य होंगे इसमें एक महिला होगी। ठीक है, सात डीम्ड सदस्य होंगे जिसमें अल्पसंख्यक, पिछड़े वर्ग, दिव्यांग, बाल अधिकार संरक्षण, महिला आयोग चेयरपर्सन वगैरह इसमें होते हैं ह्यूमन राइट कमीशन में। ठीक है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन में। अच्छा, अब आता है कि इसके जुड़े कुछ मुद्दे हैं, तो मुद्दों को समझेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आते हैं कि, कि ये न्यूज में क्यों रहा। तो हाल ही में न्यूज में क्यों रहा कि यूएन से संबंध जो गनहरी है, जिसे गनहरी global alliance of national human right institutions, ये इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, तब इसके बाद समझेंगे। तो ये क्या है कि ये जो है रा, जो राष्ट्रीय संस्थान है उसकी अंतर्राष्ट्रीय समन्वय समिति जो है इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के रूप में इसको उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था, तो ताकि जो है मानवाधिकारों का संरक्षण हो सके और इसकी जागरूकता बढ़ाई जा सके। इसका भारत सदस्य है, ठीक है, भारत सदस्य है। अब इसमें क्या होता है ये मान्यता देती है। राष्ट्रीय मानवाधिकारों का वैश्विक संगठन है ये। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है, स्विट्जरलैंड में है। अब आता है कि यही जो है क्या की है कि इसने दूसरे वर्ष लगातार भारत के जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है उसकी मान्यता प्राप्त मानवाधिकार निकाय का दर्जा को स्थगित कर दिया, मतलब हटा दिया, नहीं दिया, ठीक है। तो ये क्या करती है, इसकी पृष्ठभूमि यह है कि एक पीयर रिव्यू आधारित मान्यता प्रक्रिया बनाता है, जिसमें क्या होता है कि अलग-अलग देशों की जो राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थाएं होंगी वो अंतर्राष्ट्रीय रूप से जो भी मानक हैं उनका पालन कर रही हैं कि नहीं, उसी के आधार पर उसको मान्यता देती है। तो पेरिस सिद्धांत का इसको बोलते हैं। पेरिस सिद्धांत क्या है कि उन्नीस सौ तिरानवे में यूएनजीए द्वारा पेरिस सिद्धांत अपनाया गया था, मानवाधिकारों के लिए न्यूनतम मानक हैं। जैसे कि अब इनके लिए कौन-कौन से कार्य हैं, तो जो भी मतलब सिद्धांत सौंपे गए हैं उनमें सरकार से स्वायत्तता हो, ठीक है, किसी कानून या संविधान द्वारा गारंटीकृत हो, पर्याप्त संसाधन हो, बहुलवाद हो, जांच करने की शक्तियां हो और सौंपे गए कार्य उनके पास योग्यता भी हो। तो पेरिस सिद्धांतों के लिए जो है कुछ कुछ सिद्धांतों को यहाँ पे माना मानक बनाया गया है। इसी मानक के आधार पे जो है वो देशों के जो राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थाएं होती हैं वो गिलहरी उसको जो है उसको मान्यता देता है। इसका उद्देश्य ये होता है कि मानवाधिकार संस्थाओं की स्वतंत्रता, बहुलवाद और जवाबदेहिता को सुनिश्चित करना है। अब इसकी मान्यता की प्रक्रिया जब होती है तो कोई जब मानवाधिकार संस्था शुरू में जब आवेदन करती है तो इसकी सद्या इसकी जो है स्क्रूटनी होती है, समीक्षा होती है, ठीक है। समीक्षा कौन एस एस सी ए करेगा, ठीक। अब इसके बाद जो है जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन होंगे उसको मान्यता के लिए हर पाँच साल में एक बार उसके पास जाना पड़ता है, आवेदन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें आवेदन होता है, इसमें अगर देखें तो कौन दो वर्गों में मान्यता देता है, ए स्टेटस और बी स्टेटस। तो जो अगर पेरिस सिद्धांतों का पूर्ण रूप से पालन करे रहेगा तो उसको ए स्टेटस मिलता है, ठीक है, ये स्टेटस मिलता है। तो इससे क्या होता है कि वह गणहरी की पूर्ण सदस्यता के लिए पात्र होता है और उसको वोट देने और एडमिनिस्ट्रेटिव पद संभालने के लिए भी जो है वो उसमें उनको अधिकार मिलता है। बी स्टेटस होता है जिसमें अगर आंशिक रूप से अगर पालन करा तो उसको बी स्टेटस मिलता है, ठीक है। वोट देने का, प्रशासनिक पद संभालने का इसमें अगर बी स्टेटस वालों को अधिकार नहीं होता है, लेकिन उनका बैठक में भाग ले सकते हैं। तो भारत को जो है वो दर्जा ही नहीं दिया, वो तो क्या किया जाएगा, भारत में जो मानवाधिकार निकाय का दर्जा को स्थगित कर दिया लगातार दूसरे साल ये गनहरी ने, ठीक है। ये चीज़ें आपने देख लिया, ठीक। तो आपने इसको देख लिया। एस सी ए के तहत जो है वो उसको क्या किया जाएगा, इस पेरिस सिद्धांतों के अनुपालन में ये मान्यता देने की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। तो ये आपने देख लिया। तो भारत का जो मानवाधिकार आयोग का ये इसीलिए न्यूज में था, भारत के मानवाधिकार आयोग को देख लिया आपने। तो इससे जुड़े मुद्दे क्या हैं अगर आप देखें तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के समक्ष जो है कौन कौन से मुद्दे हैं। तो पहली बात तो ये मुद्दा है कि उसको वैश्विक तौर पर मान्यता नहीं मिल रही है, ठीक है। अब क्या है कि ये मानवाधिकार उल्लंघन की उन शिकायतों पर विचार नहीं करता जिसके घटित होने के एक साल बाद शिकायत दर्ज कराई जाए। मान लो कोई घटना घटित हुई, एक साल बाद अगर आप शिकायत दर्ज कराओगे तो वो उल्लंघन की शिकायतों पर जाँच नहीं करेगा, या जो सिविल जो न्यायालय के विचाराधीन मामला होगा उस पर जाँच नहीं करेगा।
विविधता का अभाव भी है, इसमें तीन सौ तिरानवे कर्मचारियों में से केवल पंचानवे पदों पे ही महिला नेतृत्व हैं, ठीक है, ये चीज़ें हैं। अच्छा, चयन समिति पे जो है सरकार का वर्चस्व है, सत्तारूढ़ दल का वर्चस्व होता है, इसीलिए जो है वहाँ पे दिक्कत भी हो रही है ग्लोबल स्तर पे। सरकारी हस्तक्षेप इसमें काफ़ी ज़्यादा है इसमें, ठीक है। इसमें सिविल सेवकों को जो भी है, सिविल सेवकों को शामिल करने का प्रावधान भी है महासचिव के रूप में। तो ऐसे में क्या होता है कि सिविल सेवाओं को शामिल करने से सरकारी हस्तक्षेप का दबाव बढ़ता है, क्योंकि ये पेरिस सिद्धांतों का उल्लंघन भी है, इसीलिए जो है यहाँ पे मान्यता वैश्विक स्तर पर मिल नहीं रही है। जांच संबंधी जो दिक्कतें हैं, कई बार डिप्यूटी डिप्यूटेड अधिकारियों पर निर्भर रहना पड़ता है, निगरानी तंत्र का अभाव है, सिविल सोसाइटी के साथ इसकी सहभागिता काफ़ी जो है वो इफेक्टिव तरीके से जुड़ नहीं पाई है, तो ये दिक्कतें हैं। लेकिन बात आती है कि ये करता क्या है, तो जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है ना, वो मानवाधिकार उल्लंघन की जाँच करता है। न्यायालय की अनुमति से किसी न्यायालय के समक्ष जो भी मानवाधिकार के उल्लंघन मामला होगा उसके हस्तक्षेप करेगा, ठीक। जरूरत पड़े तो राज्य सरकारों के अंतर्गत किसी संस्था या जेल का दौरा कर सकता है, किस लिए? कैदियों का दशाओं का अध्ययन करने के लिए। मानवाधिकारों की सुरक्षा के लिए कोई कानून होगा, कोई प्रोसीजर होगा, उसकी समीक्षा कर सकता है और उसकी गतिविधियों को मानवाधिकारों के उल्लंघन से जुड़े कारणों की समीक्षा करेगा, आतंकवाद सहित, ठीक है। तो ऐसे में हमें करना क्या चाहिए, तो अगर देखो तो पेरिस सिद्धांतों के अनुसार जो है वो पदों पे योग्य व्यक्तियों की स्वतंत्र नियुक्ति के लिए हमें क्या करना चाहिए, कानून में संशोधन करना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि हमें एक जांच यानी यूके के और साउथ अफ्रीका के तहत हमें अनन्य रूप से मानवाधिकार के संबंधित मुद्दों से निपटने के लिए एक स्वतंत्र पुलिस शिकायत आयोग के गठन की आवश्यकता है और इसकी इन्वेस्टिगेटिव विंग को विकसित करने के लिए नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के लिए हमें कदम उठाने चाहिए। जो भी सांविधिक शक्ति मिले उसका प्रभावी तरीके से इस्तेमाल हो, ठीक है, व्यापक सहयोग हो ताकि सिविल सोसाइटी के साथ साथ राज्य सरकारें और सब सभी हितधारक हैं वो सहयोग करें और अन्य सुधार हो जैसे कि उनकी एन एच एस आर सी में भारत की विविधता को रिप्रेजेंट किया जाए और मानवाधिकार के शिकायतों को एक वर्ष की समय सीमा कम करनी चाहिए, मतलब उसको ख़त्म कर देना चाहिए कि एक वर्ष, मतलब उससे क्या होगा कि शिकायतों को दर्ज करने की जो प्रवृत्ति होगी और शिकायत जांच की, इससे दायरा इसका बढ़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, इस तरह से करने से हम नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन में सुधार कर सकते हैं। ये आपका एक टॉपिक यहाँ से भी सिलेबस का कंप्लीट हो गया मेंस का और प्री का, ठीक है। अब आते हैं न्यूज इन शॉर्ट्स। इस पे न्यूज इन शॉर्ट्स क्या है कि प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कुछ कुछ चीज़ें दी गई हैं तो वो चीज़ें समझते हैं हम लोग। तो पहला आर्टिकल है कि चुनाव आयोग द्वारा होम वोटिंग की शुरुआत की गई है दो हज़ार चौबीस के चुनाव में, ठीक है। इसका आदर्श वाक्य ध्यान है, कोई मतदाता पीछे न छूटे, ये आदर्श वाक्य है। इसमें क्या हुआ कि जो मतदान कर्मचारी होंगे, सुरक्षा कर्मी होंगे, इसकी देखरेख में मतदाता के घर से मतदान कराया जाएगा, किया गया है। इसमें फोर्टी परसेंट बेंच मार्क दिव्यांगता, जो बताया ना मैंने आपको, फोर्टी परसेंट जो दिव्यांग व्यक्ति उनके लिए और पचासी वर्ष से अधिक वायु आयु से अधिक लोगों के लिए जो है ये होम वोटिंग की शुरुआत यहाँ पे की गई है, ठीक है।
ये चीज़ें हैं। कई बार क्या है कि मतदान को समावेशी बनाने के लिए इसी चुनाव में 2024 के जो लोकसभा चुनाव हुआ है इसमें देखें तो, तो आप आयोग ने देखें तो जम्मू कश्मीर और उधमपुर में जो कश्मीरी विस्थापित है उसमें फॉर्म एम लगता था, उसकी प्रक्रिया को समाप्त कर दिया। कई बार क्या है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग जो मतलब अगर देखें तो डाक मतपत्र की बात यहाँ पे हुई है डाक द्वारा, जैसे कि जो विशेष मतदाता हैं, सेवा मतदाता हैं, इलेक्शन ड्यूटी पे तैयार हैं, तैनात हैं या प्रिवेंटिव डिटेंशन के अधीन हो, जैसे कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया भी था pt365 में, कोई भी मतदाता जो प्रिवेंटिव डिटेंशन के अधीन होगा वो चाहे तो डाक मत से भी वोट दे सकता है या वोट वो देगा, उसका अधिकार है, लेकिन जेल में बंद व्यक्ति वोट नहीं दे सकता, उसको सजा हुई, जिसको सजा हुई हो, ठीक है। प्रॉक्सी वोटिंग भी है, जैसे कि अगर चाहें तो जो पंजीकृत निर्वाचन है अपने मतदान का अधिकार स्वयं द्वारा कोई जो नामांकित प्रतिनिधि होगा उसको सौंप सकता है, ठीक है, ये चीज़ें हैं। और ये केवल क्या है, सर्विस वाले जो होंगे उनके लिए ही उपलब्ध होंगे, ठीक है। इसमें सशस्त्र बलों का सदस्य हो या कोई स्टेट पुलिस का ऐसा सदस्य जो कि बाहर का सेवा दे रहा हो या भारत सरकार के अधीन बाहरी पद पर कोई कार्यरत व्यक्ति हो, ठीक है, ये चीज़ें इस पर आती हैं। अच्छा, आयोग ने जो है स्वीप में दिव्यांगजनों को भी शामिल करने का फैसला लिया है। स्वीप मतलब systematic voter education electoral participation में ये क्या है, ये मतदाता शिक्षा चुनावी भागीदारी में दिव्यांगजनों को भी जो है इसमें शामिल किया है। नेक्स्ट आर्टिकल आता है एडीआर की रिपोर्ट आई है इसमें कि 44% जो मौजूदा एमपी हैं उस पर आपराधिक मामले दर्ज हैं और 5% सांसद क्या हैं वो अरबपति हैं, ठीक है। तो एडीआर के रिपोर्ट में बताया गया है। तो ये जो 50% जो पूरा सांसद हैं जो आपराधिक आरोप का सामना कर रहे हैं, 44% जो सांसद, उसमें से 50% यानी 22% लोग कहाँ पे आते हैं, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, आंध्रा, तेलंगाना और हिमाचल प्रदेश, ठीक है। इसमें 29% पे गंभीर आरोप दर्ज हैं। ये आप चाहें तो आप जी एस टू का जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है, राजनीति का अपराधीकरण, उस वाले टॉपिक के अंतर्गत आप इसको लिख सकते हैं। तो अगर देखें राजनीति के अपराधीकरण में तो शासन व्यवस्था में जो अपराधी हैं, कानून तोड़ने वाले लोग हैं, भ्रष्ट व्यक्तियों के प्रवेश को यह व्यक्त करता है, जिसमें कि जो अपने इंटरेस्ट को आगे बढ़ाने के लिए इस शासन व्यवस्था को इस पूरे प्रभावी तौर पर उसका इस्तेमाल करते हैं और उसका उपयोग करते हैं, ठीक है। इसके लिए क्या कारण है जो ये राजनीति का अपराधीकरण बढ़ रहा है, तो देखिए पॉलिटिकल पार्टीज़ में और अपराधियों के बीच में साठगांठ बढ़ती जाती है। चुनावी प्रक्रिया में अपराधियों से शामिल होने के रोकने के लिए कानून और नियमों का अभाव है, धनबल का उपयोग होता है वोट खरीदने में, और इससे क्या होता है कि इससे जो प्रभाव ये पड़ता है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की व्यवस्था ये खिलाफ है। ये इससे क्या होता है, सुशासन पे लोक सेवकों की सत्यनिष्ठा को प्रभावित भी करता है, भ्रष्ट गतिविधियों को बढ़ावा मिलता है और सामाजिक ताने बाने को भी नुकसान पहुंचता है। इसमें तीन आर्टिकल, दो आर्ट, दो जो है ये आप तीन आर्टिकल नहीं, दो इसका जो है इसमें सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों को बताया गया है। राजनीति के अपराधीकरण पर रोक लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के निर्णय, तो लिली थॉमस बनाम भारत संघवादी बड़ा इंपॉर्टेंट वाला जो केस है, ये कई बार पूछा भी गया है और ये चीज़ें मेंस में आपको लिखना ही है, ठीक है। जब सवाल आएगा जो पीपुल ऑफ रिप्रेजेंटेशन एक्ट दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे वाले में भी कुछ अगर चुनौतियाँ आई तो उसमें लिखेंगे आप, या सुप्रीम कोर्ट के प्रावधान पे, या फिर राजनीति के अपराधीकरण या अपराधीकरण का राजनीतिकरण में वाले टॉपिक आ गया तो इसमें भी लिली थॉमस वाले केस को लिखना बहुत जरूरी है। जैसे इसमें क्या होता है कि कोई सांसद विधायक जिसको कम से कम दो साल के लिए सजा सुनाई गई हो जेल की, मतलब दो साल की, तो वो सदन का सदस्य नहीं रहेगा। राहुल गांधी वाले केस में इंपॉर्टेंट है, ये बहुत अधिक जो है अभी हुआ, चर्चित हुआ था। इसी तरह से पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम भारत संवाद में किसी व्यक्ति के खिलाफ केवल आपराधिक आरोप तय होने पर उसे विधायी निकाय के सदस्य से अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता, ये भी आपको ध्यान देना है। अब आता है कि चुनाव में उम्मीदवारों द्वारा अपनी संपत्ति का ब्यौरा देना। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक अपील पर सुनवाई किया और निर्णय दिया, महत्वपूर्ण निर्णय दिया कि चुनाव लड़ रहे उम्मीदवारों को उन मामलों में निजता का अधिकार है जिससे मतदाताओं को कोई सार्वजनिक सरोकार नहीं है। मतलब जिन मतदाताओं से, जिन चीज़ों से सीधा सरोकार नहीं, उसको आप नहीं दे, जरूरी नहीं कि उसको आप पब्लिक करो, वो आपके निजता का अधिकार है। ठीक है, ये चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देखो तो उम्मीदवारों को ब्यौरा देने के लिए कानूनी प्रावधान कहाँ पे है? रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में धारा तैंतीस बोलता है और इसमें धारा छत्तीस बोलता है कि अगर कोई दिक्कत, कोई खामी होगी तो वो नामांकन पर्चा खारिज कर दिया जाएगा। ठीक है, ये चीज़ें। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भ्रामक विज्ञापन वाला, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ये मैं बता दूं, पतंजलि का केस चल रहा था रामदेव से, बार बार माफ़ी वगैरह मांगने के लिए ये सब चीज़ें चल रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या आदेश दिया, ठीक है, कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को भ्रामक विज्ञापन देने वाली जो भी फास्ट मूवर कंज्यूमर गुड्स कंपनियां हैं उन पर कार्रवाई करने का आदेश दिया। आयुर्वेद उत्पाद जो बनाने वाली कंपनी से जुड़े मामले थे, इसी में आदेश दिया। आयुर्वेद मतलब वही रामदेव पतंजलि वाले, ठीक है, इसमें आदेश दिया गया। इसमें जो भ्रामक विज्ञापन दे रहे हैं उस पर कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया गया। तो भ्रामक विज्ञापन होता क्या है कि ऐसा विज्ञापन जो दावा करता है और किंतु जो है वो गलत सूचना देता है, वो वास्तविकता नहीं होती। जैसे ग्रीन वॉशिंग सब बताया था ना, उसी तरह से इसमें भी है कि जो विज्ञापन में दावा है और उसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, गलत जानकारी देता है, गुणवत्ता क्वालिटी की झूठी गारंटी देता है, अनुचित व्यवहार का समर्थन करता है व्यापार का, और इससे क्या होता है कि जानबूझकर उस प्रोडक्ट्स में जो जानकारी होती है वो छुपाई गई होती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये इसमें खबर में आती है। तो भ्रामक विज्ञापनों का प्रभाव क्या पड़ता है, तो ये आप देखो तो सूचना और पसंद के अधिकारों का उल्लंघन करता है। जो उपभोक्ता होंगे उनका वित्तीय और मानसिक वित्तीय हानि होगी, मानसिक पीड़ा को पहुंचेगा, पीड़ा पहुंचेगी, स्वास्थ्य और सुरक्षा के गंभीर खतरा हो सकती है, दवाओं वगैरह पे तो बहुत अधिक दिक्कतें हैं। तो सरकार ने इसके लिए जो है पहल की है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने भ्रामक विज्ञापनों के अनुमोदन की रोकथाम के लिए दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। औषधि चमत्कारिक उपचार अधिनियम जो है ये इस भ्रामक विज्ञापनों पर रोक लगाता है, उन्नीस सौ चौवन में आया था। उपभोक्ता जो संरक्षण अधिनियम दो हज़ार उन्नीस है ये भी भ्रामक विज्ञापनों के लिए जो है सीसीपीए के स्थापना की करता है, जो कि केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण बोलते हैं। और खाद्य संरक्षण और मानक अधिनियम दो हज़ार छह जो है फूड फसाई जो है ये भी क्या करता है कि खाद्य सुरक्षाओं से या खाद्य संबंधी जो प्रोडक्ट्स होंगे, फूड प्रोडक्ट्स होंगे, उन पे जो है भ्रामक विज्ञापनों पर जुर्माना लगाने का प्रावधान कौन करता है, फसाई एक्ट जो है, ठीक है। इसी तरह से कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट भी वो बोलता है क्या, केंद्रीय जो है सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी के गठन करने का ये निर्देश देता है। और ये क्या करता है, भ्रामक विज्ञापनों पर ये दिशा निर्देश भी इसमें जारी किए हैं और रोकथाम भी लगाता है।
ठीक है। इसी में एक औषधि और चमत्कारिक उपचार अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे है, उन्नीस सौ चौवन है, जो क्या करता है कि जो चमत्कारी गुणों वाली जो औषधि नहीं, बाबा वगैरह टाइप के लोग होते हैं जो देते हैं, उन पे ये रोक लगाता है, बैन करता है। तो उस वाले एक्ट के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इसको बोलते हैं औषधि और चमत्कारिक उपचार अधिनियम दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ चौवन। यह भ्रामक दावों से जुड़े जो, जो भी विज्ञापन होंगे उस पर ये रोक लगाता है, ठीक है। इसमें देखें तो इसकी धारा चार बोलती है कि किसी भी दवा का वास्तविक प्रभाव के बारे में गलत जानकारियां जो है अगर हो रही हैं उसको रोक लगाएंगे। धारा पाँच बोलता है कि किसी बीमारी के इलाज के लिए चमत्कारिक विज्ञापन का उपचार, उपचारों का विज्ञापन हो वो उस पर रोक लगाया जाएगा, जैसे जादू टोना, ताबीज वगैरह ये सब चीज़ें जो होती हैं वो फर्जी होती हैं, तो ये एक्ट जो है वो उस पर रोक लगाता है। तो इस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने दिया था। तो इस तरह से हमने polity and governance का सारी चीज़ें कवर कर ली। इसमें मैंने आपको जो पढ़ाया उसमें आपको नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन था जो कि आपके पॉइंट नंबर टेन से था, और पॉइंट नंबर थर्टीन से जो है दो, दो मैंने जो सिलेबस का पॉइंट नंबर थर्टीन है उससे हमने दो आर्टिकल कवर किए अति संवेदनशील वर्गों का। तो इस तरह से polity and governance का जो ये जो अप्रैल मंथ का मैगजीन है उसको हमने कवर कर लिया है। और दो क्लासेस के बाद आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करिएगा vision ias का, और vision ias के क्यूआर कोड स्कैन करके क्विज दीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि सभी चीज़ें आपको यहाँ पे सॉल्व हो जाएंगी क्विज, और अपने स्कोर जो है जरूर शेयर करिए, कमेंट जरूर करिएगा और फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आखिर जो सिलेबस से लिंक करके जो मैंने आपको बताया कि आपको समझ में आया, कैसा चीज़ें हैं, सारी चीज़ें हैं, उसको आप जो है फीडबैक जरूर दीजिए कमेंट में, ठीक है। धन्यवाद।